हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे आप सभी लोग। देखो बच्चों, आज हम फिर से डिस्कस करने वाले हैं class 6 chapter 3 जो है हमारा बुक rs aggarwal से, और हम इसमें बात करेंगे exercise 3B। ठीक है, मेरे पीछे लिखा हुआ है। ठीक है बच्चों, तो देखो 3A में हमने सारे क्वेश्चन सॉल्व किए थे और आपको सारे क्वेश्चन समझ में भी आए। जहाँ कोई डाउट होगा आप लोग ज़रूर मुझे बताना कि हाँ सर ये डाउट है, तो उसका सोल्यूशन भी कर दिया जाएगा। ओके, तो अभी आज जो बात करने वाले हैं वो 3B पे बात करेंगे और सारे क्वेश्चन को देखेंगे। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं, और विद इन फ्यू मिनट्स में ये भी क्लास आपकी फिनिश हो जाएगी और जिसमें हम पूरे एक्सरसाइज को डिस्कस कर लेंगे एक एक क्वेश्चन को। ओके बेटा, तो प्लीज़ बच्चों आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ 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 कर दिया करो यार, क्यों नहीं करते हो? ठीक है, देखने देखते सभी हो, लेकिन प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब भी कर दिया करो और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दो। ओके बेटा, और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि आप लोग ज़रूर बताओ कि आप कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हो। बात करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन पे। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है filling the blanks to make each of the following a true statement, यानी आपको यहाँ पे इसको फील करना है और स्टेटमेंट बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। ठीक है, इजी क्वेश्चन है, ज़्यादा इस कुछ इसमें करना नहीं है। ओके, क्या कह रहे हैं, 458 प्लस 639 इक्वल टू 639 प्लस, अब यहाँ पे क्या आएगा ये आपको बताना है। बच्चों सिंपल सी बात है, ये होती है आपकी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में क्या होता है, ए प्लस बी का रिजल्ट बी प्लस ए के बराबर आता है। ठीक है, अगर मैं इसको ए मान लेता हूँ, इसको बी, तो आप देखोगे यहाँ पे बी तो है लेकिन क्या नहीं है, ए, तो ए की वैल्यू है 458 और इस प्रॉपर्टी को हम जो जानते हैं उसको बोलते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, बोलो बात समझ में आया, क्या बोलते हैं इसको, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। बोलो बच्चों समझ में आया, बहुत बढ़िया। सेकंड क्या रहा है, 864 प्लस 2006 इक्वल टू, तो बच्चों वही वाला कॉन्सेप्ट, ये सर ए है और ये क्या है हमारा बी। सर यहाँ पे बी तो दिख रहा है लेकिन क्या नहीं है, ए, तो ए की वैल्यू कितनी है 864, जो किसके इक्वल है सर, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी के इक्वल। ठीक है, यहाँ पे क्या लग गया हमारा, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी लग गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब यहाँ पहले ही गायब कर दिया है सर, यहाँ पे ए है, यहाँ पे क्या होना चाहिए तो बी, तो यहाँ पे क्या आ गया बी और यहाँ पे आ गया ए। देखिए है ना, बिल्कुल ये यहाँ पे है, अब तो ये यहाँ पे होना चाहिए ना, तभी तो दोनों का सम बराबर आएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा 984 और ये भी क्या है हमारा, हमारा कम्यूटेटिव लॉ ही है। ठीक है बच्चों, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब इसके बाद देखो बच्चों, ये क्या है कि एडिशन प्रॉपर्टी ऑफ ज़ीरो जिसको बोलते हैं कि ज़ीरो किसी भी नंबर में आप ऐड करो या ज़ीरो में किसी भी नंबर में आप ऐड करो, रिजल्ट आपका सेम आना है। तो यहाँ पे 8063 में ज़ीरो ऐड करेंगे तो यहाँ ज़ीरो प्लस 8063, इसको बोलते हैं addition of, addition of zero property या फिर एडिटिव प्रॉपर्टी ऑफ ज़ीरो। ये लिख लो ज़्यादा अच्छा। इसको हम क्या लिखेंगे, एडिटिव प्रॉपर्टी ऑफ ज़ीरो। ठीक है बच्चों, क्या लिखें हम इसको, हम इसको लिखेंगे additive property of zero. Okay, next question. अब यहाँ पे है fifty three thousand five hundred one plus five hundred seventy four plus seven hundred ninety nine equal to. बच्चों इसको बोलते हैं एसोसिएटिव लॉ। क्या बोलते हैं, एसोसिएटिव लॉ। अभी एसोसिएटिव लॉ में होता क्या है बच्चों, ये समझना। एसोसिएटिव लॉ में क्या होता है, A plus B plus C equal to B plus A plus C. ये सॉरी थोड़ा सा उल्टा, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए प्लस बी एक ब्रैकेट में और प्लस सी, ये होता है, that's called the associative law. तो यहाँ पे देखो बच्चों, आपका सब कुछ गिवन है, आपका fifty three thousand five hundred one plus five hundred seventy four, तो फाइव सेवेंटी फोर यहाँ तो है, अभी आ गया fifty thousand five hundred one, क्या नहीं है sir, seven ninety nine, seven ninety nine, और ये आपका स्टेटमेंट क्या हो गया, ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। कह रहा add the following number and check by reversing the order of the addend. तो कुछ नहीं करना बेटा, पहले इनको ऐड कर दो। देखो अगर इनको ऐड करेंगे तो नाइन और फोर कितना होता है, नाइन फोर थर्टीन का थ्री, कैरी आया आपका वन। ओके, ज़ीरो और वन में ऐड करेंगे तो वन, और ये कैरी वाला वन तो वन वन ओके, फाइव वन सिक्स हो गया। और अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो अब बच्चा कितना, सिक्सटीन। तो कह रहे हैं इनका ऑर्डर बदल दो। ऑर्डर मतलब वन हंड्रेड फोर्टीन को अब ऐड करेंगे हम fifteen thousand sorry sixteen thousand five hundred nine से। तो बच्चों फिर भी रिजल्ट कितना आएगा, sixteen thousand six hundred twenty three ही आएगा हर केस में। चाहे आप कैसे भी इसका रिजल्ट बदलो, आपको आंसर बिल्कुल सेम ही आएगा हर केस में। ठीक है, अभी कोई डाउट इसमें बिल्कुल होना नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब यहाँ देखो तो हम एट और नाइन को ऐड करें तो एट नाइन हो गया सेवनटीन का सेवन, कैरी आया one, five four nine one ten का ज़ीरो, कैरी आया one, five three eight one nine का नाइन और यहाँ पे आ गया टू, तो टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड सेवन आपका आ गया। सर इनका ऑर्डर चेंज करना है, कोई बात नहीं, चेंज कर देते हैं। तो five hundred forty eight plus two thousand three hundred fifty nine, बच्चों रिजल्ट क्या आएगा, रिजल्ट आपका सेम आएगा।
कोई भी चेंजेस इसमें नहीं, रिजल्ट आपका क्या आएगा, सेम आएगा, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन, हाँ अभी थोड़ा सा बड़ा है तो आराम से इसको ऐड करेंगे। सेवन थ्री कितना हो गया, टेन का zero, five six eleven one twelve का ज़ीरो, सॉरी ट्वेल्व का टू कैरी आया one, eight seven fifteen one sixteen का सिक्स कैरी आया one, nine two eleven eleven one twelve का टू कैरी आया वन, और nine one sorry one and two, इतना आ गया। अब इसको अगर हम चेंज करें, ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा two eight six seven plus one nine seven five three, result आपका इतना ही आने वाला, twenty two thousand six hundred twenty. Okay clear, इतनी बात क्लियर हो गई, बहुत बड़े बच्चों। अगले क्वेश्चन के ऊपर, हाँ अब ये कह रहा है फाइंड द सम, पहले तो इनका सम फाइंड करेंगे, फिर कह रहा है also find the sum of this number. अच्छा थोड़ा सा अगर ये चीज़ ना समझ में आ रही तो इसको थोड़ा सा हम कुछ इस तरीके से कर दें तो अब आपको समझ। उसके बाद कह रहा है are the two sums equal, क्या है दोनों सम इक्वल है, चेक करते हैं। पहले तो हम ये निकालेंगे one thousand one thousand five hundred forty six का सम करेंगे फोर हंड्रेड नाइन्टी एट से, और इसके बाद जो रिजल्ट आएगा उसमें हम ऐड करेंगे three thousand five hundred eighty nine. Okay, तो हमें बोर्ड मास का रूल पता है बच्चों, तो बोर्ड मास से पहले हम ऐड ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एट सिक्स हो गया फोर्टीन का फोर कैरी आया one, nine four thirteen one fourteen का फोर कैरी आया one, four five nine one ten का ज़ीरो और वन वन, इसमें ऐड करेंगे three thousand five hundred eighty nine. Add करेंगे, ऐड करेंगे तो फोर और नाइन हो गया थर्टीन का थ्री कैरी आया one, eight four twelve twelve one thirteen का थ्री कैरी आया वन, फाइव जीरो वन है तो फाइव वन सिक्स हो गया और थ्री टू फाइव इतना आया। अब हमें चेक करना है क्या वही सेम आएगा, चेक करते हैं। अभी अगला कह रहा है इसको भी चेक करिए, तो ये कितना बेटा हमारे पास fifteen hundred forty six plus four hundred ninety eight plus three thousand five hundred eighty nine, ये गिवन है। चलिए तो sir according to BODMAS पहले हम किसको सॉल्व करेंगे, पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। तो नाइन एट कितना हो गया, सेवनटीन का सेवन कैरी आया one, nine eight seventeen one eighteen का एट कैरी आया one, five four nine one ten का ज़ीरो और थ्री वन। ओके अब इनको ऐड करेंगे तो सिक्स सेवन थर्टीन का थ्री eight four twelve one thirteen का थ्री, फाइव वन सिक्स और फोर वन फाइव। तो दोनों बच्चों देखो यहाँ पे ये भी वैल्यू और ये भी वैल्यू क्या आ गई, दोनों के दोनों बराबर आ गए। और सर अगर दोनों वैल्यू बराबर हो गए तो यानी सर हम कह सकते हैं A plus B plus C equal to A plus B plus C. अच्छा ये कौन सी प्रॉपर्टी है सर? ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। कौन सी प्रॉपर्टी बेटा? ये सर एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है, आपका सॉल्व हो गया। बताओ इसमें कोई दिक्कत? बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है? Determine each of the following sum below using suitable arrangement. एक सुटेबल अरेंजमेंट से इनको सॉल्व करना है। अच्छा ये तो बाय मिस्टेक आंसर ही आ गया है। चलिए इसको एक अरेंजमेंट से ऐड करते हैं। कैसे ऐड करेंगे जरा सोचो। सर 953 प्लस 707 और प्लस 647 दिया हुआ है। अब जरा सा सोचिए, अगर इस लास्ट में कितना सेवन, लास्ट में कितना सेवन थ्री कितना होता है टेन, तो पहले हम इन दोनों को ऐड करते हैं। तो सेवन थ्री टेन का ज़ीरो, फाइव वन सिक्स और नाइन सेवन कितना, नाइन सेवन सिक्सटीन, और बस सिक्सटीन का सिक्सटीन आ जाएगा, plus six forty seven add करिए तो ज़ीरो और सेवन हो गया सेवन, सिक्स फोर हो गया टेन और सिक्स सिक्स हो गया आपका कितना ट्वेल्व, वन थर्टीन का थ्री वन, तो टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड सेवन कितना आया हमारा टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड सेवन। ये फर्स्ट का था। सेकंड का देखा जाए तो सेकंड देखो बेटा बड़ा इजी है। अब क्या करेंगे, एक थ्री वाले को एक सेवन के साथ रख दो, एक थ्री वाले को एक सेवन के साथ, देखो क्या हो जाएगा। अगर मैं इन दोनों को ऐड करता हूँ, तो मैं ऊपर से ही बता देता हूँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको प्रॉब्लम नहीं। ओके, यहाँ देखिएगा कह रहा है one thousand nine hundred eighty three plus six hundred forty seven plus कितना बेटा फिर two hundred seventeen and after that three hundred fifty. एक अरेंजमेंट करना है तो हम ऐसा करते हैं कि सर यूनिट डिजिट हमारा टेन आए, तो आप देखो क्या करें, हम इनको ऐड करें तो सेवन थ्री टेन का zero, eight four twelve one thirteen का थ्री, कैरी आया one, six nine fifteen one sixteen का सिक्स और वन का वन। अब इनको ऐड करते हैं, सेवन थ्री टेन का zero, five one six one seven और थ्री टू फाइव। ओके, अब इनको ऐड कर दीजिए तो बड़ा ईजी हो जाएगा। तो ज़ीरो का ज़ीरो हो गया, सेवन थ्री का ज़ीरो हो गया, फाइव सिक्स इलेवन वन ट्वेल्व का ज़ीरो, ट्वेल्व का टू हो गया और टू वन थ्री, सर थर्टी टू हंड्रेड आ गया। कितना आ गया? थर्टी टू हंड्रेड आ गया। बस काम खत्म। अब इसी को हम क्या करेंगे, अगले अगले क्वेश्चन में देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, यहाँ पे हम करते हैं इसको।
अब यहाँ पे क्या है, वन को रखिए नाइन के साथ और एट को रखिए टू के साथ। हम इसको लिखेंगे वन फाइव फोर नाइन। इसको किसके साथ रखेंगे सर, हम रखेंगे जिसमें लास्ट में क्या है, वन है। ओके, प्लस यहाँ से क्या बचा, two seventy eight plus four twenty two, four twenty two. Okay चलिए अब देखो बेटा क्या हो जाएगा, नाइन वन टेन का ज़ीरो कैरी आया वन, नाइन और वन कैरी वाला टेन का ज़ीरो कैरी आया वन, सिक्स और फोर टेन, टेन का सिक्स फोर टेन, टेन का एक मिनट वेट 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 थोड़ा सा गड़बड़ हो गया बेटा। ठीक है देखो नाइन और वन हो गया, टेन का ज़ीरो कैरी आया वन, और ज़ीरो और नाइन वन टेन का ज़ीरो कैरी आया वन, और six four ten one ten one eleven का वन कैरी आया वन, और यहाँ बचा फाइव वन सिक्स, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, अभी सही है। कि एट टू टेन का ज़ीरो कैरी आया one, seven two nine one nine one कितना हो गया, नाइन वन टेन का ज़ीरो कैरी आया वन, और four two six one seven कितना हो गया। अब इसको अगर ऐड करें हम तो आ जाएगा zero zero seven one eight six, sixteen thousand eight hundred. ये कितना आ गया हमारा, सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड। अब इसकी रिक्वायरमेंट नहीं तो इसे हम करते हैं, ठीक है बेटा। तो यहाँ तक तो आई थिंक आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हो गया। अब फोर्थ और फिफ्थ सिक्स समझते हैं, ठीक है। बहुत ईजी है, बड़े आराम से होगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक। अब यहाँ पे क्या कह रहा है ये क्वेश्चन देखो, फोर्थ वाला, फोर्थ वाला बहुत ईजी है सर। जिसके साथ नाइन है उसके साथ वन रखो, लेकिन हम ना कोशिश करेंगे इसको इसके साथ रखें, बड़ा मज़ा आएगा, और इसे इसके साथ रखें। तो ये आ जाएगा three five sorry three two five nine, three two five nine, three two five nine. इसको हम ऐड करेंगे किसके साथ, हम इसको ऐड करेंगे टू सिक्स फोर वन के साथ, प्लस अब इसको ऐड हम करेंगे किसके, one three time zero one plus four time nine. Okay, तो यहाँ क्या हो जाएगा देखिएगा, नाइन वन टेन का zero, five four nine one ten का zero, six two eight eight one nine और three two five one six, six thousand nine hundred आ गया। Okay okay nine plus one, nine plus one कितना हुआ, टेन का ज़ीरो कैरी आया वन, ओके नाइन वन टेन का ज़ीरो कैरी आया वन, क्योंकि यहाँ पे देखिए थ्री टाइम ज़ीरो है तो यहाँ पे थ्री टाइम हम ज़ीरो ठीक है, तो बड़े इजी हो गया। नाइन वन टेन का जीरो कैरी आया वन, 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 वन वन टू। नहीं समझ में आया? ओके, देखो यहाँ पे हम इसको अगर ऐड करते हैं तो कैसे ऐड करेंगे? ये हमारा नाइन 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 है। देखो नाइन वन टेन का जीरो कैरी आया वन, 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 वन वन टू। आया कि नहीं? अब इनको इजी है ऐड करना। टू प्लेस पे ज़ीरो, टू प्लेस पे ज़ीरो, तो टू प्लेस पे ज़ीरो हो गया। फिर आपका थर्ड प्लेस पे नाइन है, थर्ड प्लेस पे ज़ीरो है तो नाइन हो गया। फिर आपका सिक्स है और ये टू। बस सिंपल सा कॉन्सेप्ट, बड़े इजी से आपको क्वेश्चन आ गया। ठीक है, बोलो ये बात समझ में आई? अच्छा गड़बड़ हुआ है क्या भाई? ओके ओके, एक एक चीज़ थोड़ा मिस्टेक हुआ बेटा, थ्री टू फाइव होगा ना, ये फाइव होगा, ये फाइव होगा बेटा, और ये आ जाएगा टू फाइव नाइन। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, उसको एडजस्ट कर लेना। ठीक है, इसको अब हटा देते हैं। ओके, इसे हमने क्या किया, यहाँ से रिमूव कर दिया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन बड़े मज़ेदार है, क्या करना है ज़रा समझना। अगर मैं इस वन को 99 के साथ रख दूं, मतलब कैसे, 99 प्लस वन प्लस इस 98 को मैं 2 के साथ रख दूं, कैसे सर, 98 प्लस टू। देखो है कितना मज़ेदार, बड़ा मज़ा आएगा इसको। 97 को मैं 3 के साथ रख देता हूँ, 97 प्लस थ्री, क्योंकि अरेंज करके करना है आपको। और 96 के साथ मैं 4 रख देता हूँ, 96 प्लस फोर। अब देखो बेटा है कितना इजी ऐड करना। 99 प्लस वन कितना हो गया सर, 100। 98 प्लस टू सर ये भी 100, 97 प्लस थ्री सर ये भी 100, और 96 प्लस फोर सर ये भी 100। तो वन टू थ्री फोर कितने टाइम 100 है सर, 400। ओके सेम। अब यहाँ देखो 48 प्लस टू कितना हो गया, 50 है, इसको शॉर्टकट बता रहा हूँ। 47 प्लस थ्री कितना हो गया, 50, और 46 प्लस सिक्स कितना हो गया, 50, और 45 प्लस फाइव कितना हो गया, 50। तो ये 50 50 100 हो गया, 50 50 100 हो गया, और 100 100 कितना हो गया, 200। इसका आंसर कितना आ गया आपका, बोलो बेटा ये चीज़ क्लियर है? तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Find the sum by sort method. ठीक है, अब इनका सम निकालना है कैसे बच्चों, सॉर्ट मेथड से। सॉर्ट मेथड बड़ा इजी है। देखो अब ये 9999 है, तो इसको तो हम 6784 ही लिखेंगे, बट यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे ये 9999 है, क्या कर सकते हैं?
बताओ कि हम इसको ऐड करना है तो ऐड करने के लिए हम एक एक काम कर सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा अभी और अच्छे से बुक करना चाहूँगा तो मैं इसे इरेज कर, देखो बेटा समझना इस इसमें ज़्यादा कुछ परेशान होने वाली बात नहीं है, बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है और बड़े सिंपली ये हो भी जाएगा। समझते हैं इस कॉन्सेप्ट। देखो क्या मैं यहाँ पे 6784 माइनस वन कर दूँ, समझना क्यों, और प्लस 9999 में प्लस वन कर दूँ। समझना बेटा, एक को मैंने वन माइनस कर दिया, एक को हमने वन दे दिया, यानी ऐसे हुआ जैसे मान लीजिए ये आप हैं, ठीक है, मैंने आपको एक रुपए का कॉइन दिया, मैंने अभी आपको दे दिया, और फिर थोड़ी देर बाद मैंने आपसे वो एक रुपए का कॉइन ले लिया, तो आपके पास कितना हुआ, कुछ नहीं ना, बस वही कॉन्सेप्ट है। एक में माइनस कर देंगे, एक में क्या करेंगे, वन को प्लस कर देंगे। तो यहाँ से माइनस कीजिए तो फोर माइनस वन कितना हो गया, थ्री, एट का एट ही रहेगा, सेवन रहेगा, सिक्स रहेगा। लेकिन जब हमने यहाँ पे वन ऐड करेंगे ना तो इसका कॉन्सेप्ट बदल जाएगा। नाइन वन टेन का ज़ीरो, नाइन वन टेन का ज़ीरो, नाइन वन कैरी कर वन टेन का ज़ीरो, नाइन वन टेन। अब इसको ऐड करना भाई सब, देखो यहाँ पे फोर डिजिट, यहाँ पे फोर ज़ीरो, बस one six seven eight three आपका ये आंसर है ना। इजी, बहुत इजी से कॉन्सेप्ट है। अब अगला देखो, जैसे यहाँ पे अब ये है टेन, सेकंड क्वेश्चन है, ten thousand five hundred seventy eight plus कितनी टाइम है, one two three two five, five time, one three four. क्या करेंगे, इसमें से हम वन माइनस करेंगे, ten five seven eight minus one कर दिया, और सर जी अगले वाले में क्या करेंगे, अगले वाले में वन को ऐड कर देंगे। तो यहाँ माइनस कीजिए तो one zero five seven seven आएगा, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, वन टू थ्री फोर, देखिए नाइन वन टेन का ज़ीरो, नाइन वन टेन का ज़ीरो, नाइन वन टेन का ज़ीरो, नाइन वन टेन का zero, nine one ten. Okay, one two three four five, one two three four, बस इसी को इसी के नीचे लिख दो, क्या आ जाएगा one one zero five seven seven, और ये क्या हो गया आपका आंसर है ना। तो क्वेश्चन तो बड़े मज़ेदार मज़ेदार है, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि सर कैसे होगा, है क्वेश्चन बड़े। ओके, अब यहाँ बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है। For any whole number A B C is a true for that A plus B equal to A plus B, give reason. आपको रीजन, बड़ा सिंपल सा बात है। सपोज करो लेट ए की वैल्यू हमने मान ली कितनी सर, ए की वैल्यू हमने मान ली टू, छोटी छोटी वैल्यू मानते हैं। बी की वैल्यू हमने मान ली थ्री, सी की वैल्यू हमने मान ली।
मान लिया, चलो रखते हैं, इसमें रखते हैं। तो ये है सर कितना, a plus B plus C. तो अगर इसकी बात करें, ए की value two plus three plus four, तो ये थ्री टू कितना हो गया, फाइव प्लस फोर, और ये कितना आ गया, नाइन आ गया। मतलब हमारा एक साइड कितना आ गया, नाइन आ गया। अगर इसी के रिगार्डिंग मैं दूसरे साइड की बात करूं, दूसरे साइड मतलब यहाँ पे ए बी सी, ये इस वाले साइड की, तो A plus C plus B given है ना, ए की वैल्यू कितनी है सर, ए की वैल्यू है टू, सी की वैल्यू कितनी है थ्री, बी की वैल्यू फोर, तो ये आ जाएगा टू प्लस फोर थ्री सेवन और सेवन टू। तो यहाँ पे हमने देखा, क्या देखा कि sir A plus B plus C equal है किसके साथ सर, ए प्लस सी, और इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं बच्चों एसोसिएटिव लॉ। क्या बोलते हैं इसको, एसोसिएटिव लॉ बोलते हैं। तो बताओ बच्चों इतनी बातें समझ में आई है ना, क्योंकि देखो आ, सारे के सारे क्वेश्चन मैंने करा दिए, एक इसका क्वेश्चन बचा, दो क्वेश्चन बचा हुआ है, तो उसको मैं अगली वीडियो में लेकर आऊँगा। वहाँ इंडिविजुअली मैं चाहता हूँ वो वीडियो आप समझो, ठीक है। तो I hope इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। तो बच्चों वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और जो भी कोई क्वेरी हो आप लोग को बिन, बिंदास भेजो बच्चों, आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन यहाँ पे निकाला जाए, ठीक। जो भी आपकी प्रॉब्लम होगी उसका प्रॉब्लम को बताया जाए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद बच्चों, अपना ख्याल रखना, बाय बाय, शुभ रात्रि, शब खैर, या फिर जब भी आप देखते हो, ठीक है, बाय बेटा।